और हड्डी तोड़ के ही मारेगा वो लोग का मोटिव ही रहता है कि किसी तरह बच्चा को डरा धमकाओ और जो आवाज़ उठाए उसको दबाओ।
डर क्यों नहीं रहेगा? एक तो मम्मी पापा वहाँ परेशान है, एक साड़ी पहन के हम लोग को पढ़ने के लिए गांव से दूर भेजी है।
हम्म।
चार हज़ार रुपया पाँच हज़ार रुपया मंथली में मम्मी पापा किसी तरह भेजते हैं, उसमें हमको सब देखना पड़ता है। यहाँ
चीनी के डिब्बे में चीनी खत्म हो गया है और इतना महंगा है कि जब भी लाएंगे एक पाव से ज्यादा कभी नहीं ला पाते।
तो यही कहते कि हाँ ठीक है हो जाएगा, पर यही दिलासा दिलाते रहते कि हो जाएगा, आपकी बार नहीं होगा अगले साल होगा।
क्या आपके पिताजी क्या करते हैं?
हमारे पिताजी एक सिपाही में हैं।
तो वही लोग तो लाठी चलाते हैं, फिर उनको कितना कष्ट होता होगा कि कह रहे हैं कि अगर एक बार नौकरी लग जाएगी तो बाल रहे या ना रहे, मेहरारू सुंदर मिल जाएगी।
हर लड़की
बॉर्डर पे कौन मरेगा? किसान का बच्चा, मिडिल फैमिली का बच्चा। यहाँ लाठी खा रहा है मिडिल फैमिली का बच्चा, गरीब का बच्चा। नेता का तो बच्चा एकदम एसी में लगल है, एक करोड़ का कार है, उससे घूम रहा है।
अभी हम पटना में हैं और पटना में बच्चे प्रोटेस्ट कर रहे हैं। वो अपनी मांगों को सरकारों तक सुनाना चाहते हैं, लेकिन सरकार उनकी मांगों को सुनना नहीं चाहती, इसीलिए उन बच्चों पर जो है वो लाठी चार्ज कर रही है। कई बार उन बच्चों को इतनी बुरी तरीके से मारा जाता है कि बच्चों के हाथ टूट जाते हैं, कई बच्चों के पैर में चोट है, कई बच्चों की हड्डियों में फ्रैक्चर हो गया है। तो ले देकर बच्चे जो है वो अपनी बात कहना चाह रहे हैं, सरकार सुनना नहीं चाह रही और इस इन सब के बीच में जो है प्रशासन को इस तरीके से मुस्तैदी से इस पूरे इलाके में चलाया जा रहा है, गश्त कराया जा रहा है कि बच्चे अपने हॉस्टल के रूमों से भी नहीं निकल रहे। आप देखिए सब कमरे, पूरा हॉल जो है वो इस तरीके से बंद कर करके सब अपने कमरे में बैठे हुए हैं, क्योंकि कल रात में यहाँ 10-11 बजे तक पुलिस जो है वो कमरों के अंदर जा जाकर बच्चों को पहचान रही थी, क्योंकि कई ऐसे बच्चे हैं जो उस, उस पूरे प्रोटेस्ट में मेन चेहरा बने हुए थे। उन सभी के आधार कार्ड पुलिस ले गई है, नाम पूछ कर ले गई है कि अगर इस तरीके का प्रोटेस्ट रोड पर दिखता है तो उन सभी पर एफआईआर कर दी जाएगी। यानी कि कहीं ना कहीं बच्चों को डराने की पूरी कोशिश प्रशासन कर रही है, लेकिन एक तरफ बच्चे ये कह रहे हैं कि हमारी मांग जो है वो वही रहेगी, हम पीछे नहीं हटेंगे, हमें तो नौकरी चाहिए ही, हम 4 सालों से 5 सालों से अपने घरों से दूर रहकर तैयारी कर रहे थे, इसलिए थोड़ी रह रहे थे कि नौकरी ना मिले। तो एक कमरा है, बाकी सारे कमरे बंद हैं, ये खुला हुआ है तो हम देखते हैं यहाँ पे कुछ बच्चे हैं जो पढ़ रहे हैं और आप देखिए कि ये बच्चे एक तरफ जब रोड पर उतरते हैं तो अपनी मांगों को लेकर उतरते हैं और जब कमरे में रहते हैं तो पढ़ाई करते हैं। मैं आप लोगों से बात कर लूं, किस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं आप लोग?
जनरल कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं हम लोग।
तो रोड पे कौन है तब?
तो रोड पे क्या करें, रोड पे एक तो एक, एक तो घर से हम लोग इधर आए हैं और घर से इधर आके रह रहे हैं और यहाँ पे प्रशासन लाठी चार्ज कर रही है।
इधर आ जाओ थोड़ा। हम्म।
एक मतलब हम लोग कहाँ जाएं, अगर जो पकड़ा जाएंगे तो थाना चले जाएंगे, छुड़ाने कौन आएगा?
हम्म। हम्म।
तो हम लोग अब क्या करें, लास्ट में लाठी चार्ज करी तो आके बैठ के हम लोग खुद से स्टडी कर रहे हैं।
हम्म।
ये ये बच्चा भी आया है तैयारी करने।
कोचिंग भी बंद है। हाँ नहीं, ये बच्चा छोटा भाई है, यहीं पढ़ रहा है, मतलब गांव में उतना अच्छा पढ़ाई हो नहीं पाता सरकारी स्कूल में, तो यहीं साथ में रख के पढ़ाई करते हैं।
हम्म। हम्म। ये बच्चा भी इस बात का साक्षी होगा कि आगे जब समय में ये नौकरी मांगने के लिए रोड पर होगा तो प्रशासन किस तरीके से इस बच्चे पर हावी होगा। तुम देखे पुलिस वाले कैसे मार रहे थे?
हाँ हम देखे।
कैसे मार रहे थे?
पूरा अंधुन मार चल रहा था।
हम्म, डर लग रहा था?
हम्म।
तो नौकरी करोगे सरकारी वाले?
करेंगे। अब ऐसे में कैसे करेंगे जब अब ये इतना हो रहा है तो मेरे घर ही तो और कंपटीशन बढ़ जाएगा।
करोगे? कितने साल के हो?
तेरह।
तेरह।
हम्म।
तो इन भैया को देखते हो जब पढ़ाई करने करते हैं, मेहनत से पढ़ते हैं, कितने घंटे पढ़ते हैं ये लोग?
लगभग छः सात घंटा।
पढ़ते हैं। और जब पुलिस इनको मारती है तो कैसा लगता है फिर?
हम्म। कैसा लगेगा? दुख लगता है तो घर से भी <clears throat> आते हैं थी रात खाते हैं तो दिन के सोचना पड़ता है और मारते हैं पुलिस वाले को।
हम्म। पता है ये जो बच्चे हैं इनको मुश्किल से पाँच से छः हज़ार रुपये मिलता है। इतने में ये पूरे पूरे रूम को मेंटेन करने के साथ साथ अपना पूरा खर्चा चलाते हैं। ये कितने में ये रूम मिला है आपको रेंट?
ये पैंतीस सौ रूम रेंट लग रहा है।
पैंतीस सौ।
हम्म।
क्या करते हैं पिताजी?
पिताजी तो जॉब कर रहे हैं।
हम्म।
हम्म, बस।
दाल भात चोखा ही खाना है, सब्जी बहुत कम, किसी हफ्ते में एक आध दिन बने तो बने।
हाँ, फिर भी अभी तो बनाया है, दाल भात बनाया है, सब्जी भात बनाया है, सब्जी भात अभी खाए और उसके बाद गए थे हम लोग भी, सोचे प्रोटेस्ट करने जाए, लेकिन इतना प्रशासन को देखे कि डर से आके हम लोग बैठ गए।
हम्म। हम्म। डर है कि कहीं हड्डी ना टूट जाए।
बिल्कुल, हड्डी तोड़ के ही मारेगा वो लोग का मोटिव ही रहता है कि किसी तरह बच्चा को डरा धमकाओ और जो आवाज़ उठाए उसको दबाओ।
हम्म। तो क्या हुआ?
तो कहीं ना कहीं हम लोग।
कई लोग बता रहे हैं कि आ, कल रात में पुलिस जो है वो आ, कमरों में आ के आप लोगों से बातचीत कर रही थी, कई लोगों के आधार कार्ड वगैरह ले गई। तो क्या डर है आप लोगों को, इसीलिए आप लोग रूम के कमरों को बंद करके बैठे हैं?
डर क्यों नहीं रहेगा? एक तो मम्मी पापा वहाँ परेशान है, एक साड़ी पहन के हम लोग को पढ़ने के लिए गांव से दूर भेजी है।
हम्म। हम्म, हम्म।
उसके बाद अगर पुलिस हम लोग पे प्रशासन लाठी चार्ज करती है, हम अपना अधिकार के लिए लड़ते हैं, जब वो लाठी चार्ज करते हैं, कहीं हाथ टूट गया, कहीं पैर टूट गया, कहीं कल लग गया। एक कल देखिए कि प्रोटेस्ट में एक लड़का को यहाँ पे लगा, अगर आंख में लगती तो सरकार उसकी जिम्मेवारी या प्रशासन नहीं होती। एक तो घर में जो है मम्मी या पापा जो भी हैं वहाँ तो सिर्फ वो अपना भरण पोषण आधा पेट खाते हैं, हम लोग को यहाँ पढ़ने के लिए भेजे हैं।
हम्म। हम्म।
एक साड़ी पहनती है मम्मी तो हम हम लोग वो अपना मतलब कि शरीर का ख्वाहिश मार देती है बच्चों के लिए।
अपना ख्वाहिश मार देती है।
फिर भी सरकार देख रहे हैं क्या कर रही है। आठ साल दो हज़ार अठारह में अड़सठ हज़ार लमसम एल पी वैकेंसी टेक्नीशियन मिला के है।
हम्म।
अब की बार छप्पन सौ बिरानवे की छत्तीस वैकेंसी है आठ साल में। हम लोग 2017 से यहाँ रह रहे हैं पटना में। चार हज़ार रुपया, पाँच हज़ार रुपया मंथली में मम्मी पापा किसी तरह भेजते हैं, उसमें हमको सब देखना पड़ता है। यहाँ आठ पैंतीस सौ रूम रेंट लग जाता है।
पैंतीस सौ रूम रेंट लग जाता है।
यहाँ कैमरा देख सकते हैं आप किस तरह। जिस दिन चावल और सब्जी खाते हैं उस दिन दाल नहीं खा पाते हैं, जिस दिन दाल और चावल खाते हैं उस दिन सब्जी नहीं खा पाते हैं। सप्ताह में ए, एक या दो दिन हरी सब्जी खाते हैं। एक शर्ट एक पैंट पहन के हम लोग पंद्रह बीस दिन गुजार लेते हैं। यही हम लोग के पास प्रॉब्लम है, सरकार तो सुन नहीं रही है।
इतना परेशानी इसलिए सहते हैं कि कभी नौकरी लगेगा तो फिर ज़िंदगी में ऐश करेंगे, अभी परेशानी उठा लेते हैं।
इसलिए लग रहा है कि मम्मी पापा को जब देखते हैं तो लगता है कि कुछ ना कुछ सरकारी का है कि उतना हम लोग मिडिल फैमिली क्लास से फैमिली बैकग्राउंड से आते हैं, उतना तो मेरे मम्मी पापा के पास ज़मीन या कुछ भी पूंजी या नेता के बेटा या कोई अफसर का बेटा नहीं है। मीडियम मिडिल फैमिली का यहाँ सब लोग हम लोग रहते हैं। मम्मी वहाँ सोचती है, मम्मी भी एक गार्जियन।
ये आपका कमरा है?
हाँ, यह मेरा कमरा है।
हम्म।
मम्मी पापा या समाज के लोग भी एक बेरोजगार पे खुद समझ सकते हैं, उनका ताना या सब कुछ एक अगर पाँच साल में जॉब नहीं हुआ या वैकेंसी ही नहीं आती है, होगा क्या? अगर नहीं एक बार फेल्योर हो जाते हैं, मम्मी पापा को तनाव, साथ में हम लोग को जब गांव जाते हैं तनाव,
गई लाना कलेक्टर बने अभी में बनना नहीं।
कलेक्टर बने हुआ है, तुम भी दिक्कत काट रहा है बेटा, वहाँ ऐसा कर रहा है, यही सब हो रहा है, परिस्थिति हम लोग के साथ गुजर रहा है। और क्या, सरकार तो
पता है ये बच्चे जब नौकरी के लिए रोड पर उतरते हैं तो बड़ा जो टीवी मीडिया है वो दिखाता है इनको कि ये मूवी देखते हैं रात में बारह बजे तक नेटफ्लिक्स पे ये देखते हैं, तो ये मॉल में जाते हैं तो ये पिक्चर देखते हैं। भाई साहब इनके पास इतना पैसा नहीं होता कि ये सब्जी खा लें, और इनको इस तरीके से बड़ा टीवी मीडिया इस तरीके से दिखाता है कि बच्चे पढ़ने नहीं आते, ऐश करने आते हैं। एक बार मैं आपको दिखाती हूँ कि जो दिखा रहे हैं कि ये बच्चे मॉल घूमते हैं, उनका इनका घर देखिए, इनके पास चीनी के डिब्बे में चीनी ख़त्म हो गया है और इतना महंगा है कि जब भी लाएंगे एक पाव से ज़्यादा कभी नहीं ला पाते, किलो भर चीनी तो शायद ही कभी खरीद पाते होंगे। भैया मुझे थोड़ा बताइए कि आप लोग जो सब्जी और ये सब खरीदते हैं वो कैसे कैसे खरीदते हैं? ये चीनी तो ख़त्म हो गया,
खत्म हो गया। वही जो आता है ज़रूरत के हिसाब से हम लोग जब लाना होता है कि दो गो पार्टनर रहते हैं, जब ढाई सौ ग्राम लाना होता है तो एक सौ ही ग्राम में हम लोग को कम चलाना पड़ता है। काहे कि गार्जियन भी उसी तरह से, मतलब कि गार्जियन को मिडिल फैमिली से समझ सकते हैं कि रुपया उतने को आता है कि हम लोग को सारा यहाँ जो है सब चीज़ हम लोग को एडजस्ट करना पड़ता है उसी रुपया में।
हम्म।
और बाद में जो है कोचिंग।
इस कमरे में कितने लोग रहते हैं?
इस कमरे में दो लोग रहते हैं।
दो। कहते हैं यही रात अंतिम, यही रात भारे।
यही रात भारी।
इसीलिए मुझे लग रहा है आप लोग और ज़्यादा निराश होंगे कि एक तो छः सालों में पहली बार वैकेंसी आई, वो भी इतनी कम आई कि दावेदारी बहुत ज़्यादा होगी बच्चों की।
दावेदारी होगी ही, चूँकि यहाँ पॉपुलेशन बढ़ रहा है और आप इसको कम कर रहे हैं, तो कैसे होगा?
अच्छा ये बताइए कि आप सिर्फ रेलवे की तैयारी के लिए आए थे, तो अब अगर इस साल नहीं हो पाया तो फिर कैसे लौट के जाएंगे और क्या बोलेंगे घर?
हाँ, हम सिर्फ रेलवे की तैयारी के लिए आए। अब इस साल तो नहीं लग रहा है, क्योंकि हम एससी से आते हैं और मेरा पाँच सीट है मुजफ्फरपुर जोन में एससी का।
अच्छा।
पूरे बिहार में कितने होंगे?
आप बताइए। बिहार में तो अब जोन है, मुजफ्फरपुर जोन है, हाजीपुर है।
नहीं नहीं, एससी जो बच्चे होंगे वो कितने होंगे पटना में जो तैयारी कर रहे होंगे?
अब पटना में उसका आंकलन तो मैं नहीं दे सकता हूँ कितने बच्चे होंगे होंगे बहुत ज़्यादा होंगे बच्चे।
हम्म, कई हजार तो हजार तो होंगे ही आराम।
हाँ। हज़ार हाँ वो तो बीस हज़ार प्लस कर दीजिए बच्चे आप। पाँच पाँच सीट आई मुजफ्फरपुर जोन में एस सी का पाँच सीट।
बीस हजार में सिर्फ आठ सीट आई है। अच्छा पाँच।
क्या कीजिएगा
अब ये बताइए नहीं होगा तो फिर कैसे, मतलब कोई और चीज़ की तैयारी पे स्विच करेंगे या वापस लौट जाएंगे?
नहीं वापस तो नहीं लौटेंगे वापस तो नहीं लौटना अब इतना इसमें समय दे दिए तो फिर वापस भी नहीं लौटेंगे।
हम्म। कितने साल से हैं आप पटना में?
यहाँ हम पाँच साल से हैं जी।
पाँच साल से। अब अगर नहीं हो पाया तो मतलब एक जो घर पे जो कॉल करके बताना होता है वो तो कैसे आप लोग कैसे बोलते कैसे हैं पिताजी को कि
बस बस यही कहते कि हाँ ठीक है हो जाएगा पर यही दिलासा दिलाते रहते कि हो जाएगा आपकी बार नहीं होगा अगले साल होगा नेक्स्ट।
क्या करते हैं पिताजी?
पिताजी अभी है जॉब से रिटायर हो गए हैं जी।
हम्म। कितने भाई हैं आप, अकेले हैं कि और भी हैं?
तीन भाई हैं हम जी।
तीन भाई। तीनों तैयारी करते हैं कि बस आप ही?
नहीं नहीं हम ही तैयारी करते हैं दोनों लोग प्राइवेट जॉब में हैं।
तो दा, मतलब जो है वो आप ही पे दाव आजमाया जा रहा था घर की तरफ से कि एक बेटा जो है वो नौकरी पाएगा सरकारी वाला।
हाँ हाँ बस ये तो है।
आपके पिताजी क्या करते हैं?
हमारे पिताजी एक सिपाही में हैं।
तो वही लोग तो लाठी चलाते हैं, फिर उनको कितना कष्ट होता होगा कि मान लीजिए आप आपके पिता को नहीं कह रही हूँ, पर जो लाठी चला रहे हैं उनके बच्चे भी तो कहीं ना कहीं किसी शहर में जाके तैयारी कर रहे होंगे, प्रयागराज में कर रहे होंगे, यहाँ पटना में कर रहे होंगे, मुखर्जी नगर में कर रहे होंगे, तो कैसे चला पाते होंगे?
देखिए, कोई भी उस पद पे कल हम भी जाएंगे तो वो क्या होता है, वो राजनीति के तहत उनके उन पर भी प्रेशर होता है।
उनको दबाव है,
अधिकारी हो, राजनीतिक सत्ता हो, जिसका भी प्रेशर हो, हम या जॉब करने लगेंगे, हम भी किसी का अधीन में हो जाते हैं। लेकिन उतना भी अंधा नहीं होना चाहिए कि आज हम जैसे कि इस लॉज में आठ बाई नौ में रह रहे हैं, हम हम लोग जान रहे हैं कि कैसे विद्यार्थी कैसे अपना सब कुछ
उनको अपनी नौकरी बचाने के लिए बच्चों पर लाठी चलाना पड़ता है, कष्ट तो उनको भी होता होगा।
लाठी चला है। बहुत बहुत कष्ट नहीं होता, बहुत कष्ट होता होगा। वो भी जानते हैं कि हम चला रहे हैं, किस पे लाठी चला रहे हैं, वो भी सब जानते हैं। फिजिकल प्रोटेस्ट हुआ, जैसे कि आज तीन दिन से हम लोग यहाँ जो है पूरा स्टूडेंट मुसल्लम पूरा पूरा पटना का स्टूडेंट कर रहे थे। कोई मतलब कि कोई ऐसा नहीं था कि तोड़ फोड़ या को कुछ भी नहीं हो रहा था। लेकिन कल हम लोग वहाँ पे गए और जो जितना था वहाँ पे गए तो वहाँ जो है पुलिस के द्वारा रोका गया। रोकने के बाद वहाँ जो बोला कि आप लोग का मांग पूरी हो जाए हो जाएगा। सर भी आए, डी एस पी सर भी आए, वहाँ पे हम लोग को सब बात किए। लेकिन रेल मतलब रेल कर्मचारी कोई बड़ा पदाधिकारी कोई अभी तक सामने नहीं आए। सर लोग को बुलाए, सर लोग को वही बोले कि हम जो है ना आठ साल का कैलेंडर आप मतलब वैकेंसी दे दिए थे 2018 तक में, पाँच साल का अब जो है ना साल में मतलब कि ईयर बाय ईयर पाँच हज़ार वैकेंसी हरदम होता है, उसमें भी कैलेंडर जारी नहीं हुआ। कैलेंडर जारी होता तो उसमें भी जो है हम लोग को एक संतोष रहता कि चलिए आएगा, अगले साल आएगा, हम लोग तैयारी जारी रखते।
संतोष रहता कि अगले साल आएगी।
लेकिन पाँच सात साल तैयारी करते करते जो बच्चा समझ सकते हैं उसका कितना दुख होता होगा, कितना वो अपना मेहनत किया होगा, जो सात साल लगातार देखते हैं यहाँ हेयर फॉल होता है, बाल उड़ जाता है।
हम लोग टकला होकर रहते हैं यहाँ,
है ही नहीं आपके सिर पे, दिखाइए।
देखिए ना, टकला होके रहना पड़ता है।
देख हम लोग टकला होकर रहते हैं।
क्यों?
क्योंकि यहाँ इतना मतलब <laughs> क्या बोले, यहाँ इतना ज़्यादा प्रदूषण हम लोग
सब जगह से लूटा जा रहा है विद्यार्थी।
हम्म।
लॉज मालिक कभी आज तक में पाँच साल में टंकी उनकी साफ नहीं करते हैं, साफ सफाई नहीं करते हैं, सब कुछ हर जगह से भी
हम्म। हम्म। तो बाल झड़ जा रहा है।
हाँ
पूरा
शादी में दिक्कत होगी, एक तो नौकरी नहीं मिली, बेरोजगार हैं, दूसरा बाल भी नहीं रहेगा तो कौन देगा बेटी आपको?
इसीलिए इसीलिए टकला रहना पड़ रहा है कि अभी से बाल बचाएँगे तो आगे तो दिक्कत नहीं हो। कम से
सरकारी जॉब उस सब का लेवल पूरा कर देता है।
हाँ।
समझिए रहे हैं कि सरकारी जॉब वाला कितना तो इसी आशा
हाँ, तब कह रहे हैं कि कह रहे हैं कि अगर एक बार नौकरी लग जाएगी तो बाल रहे या ना रहे, मेहरारू सुंदर मिल जाएगी।
हर लड़की के पेरेंट्स यही सोचते हैं कि मतलब सरकारी जॉब वाला ही लड़का चाहिए। अब बताइए वो भी उम्मीद से सारे लोग तैयारी करता है।
तो आप लोग मतलब नौकरी के लिए आए हैं कि अच्छी मेहरारू मिले इसलिए यहाँ पे?
नहीं नहीं हम लोग को नौकरी सब चीज़ हो
सब कुछ के लिए आए हैं, मम्मी पापा के ख्वाहिश, मेहरारू प्लस परिवार का ख्वाहिश, सब कुछ के लिए हम लोग इसी आशा से आए हुए हैं। लेकिन हम भी कल मम्मी पापा जैसे दिक्कत है सह के मतलब हम लोग को पढ़ा रहे पढ़ा रही है या पढ़ा रहे हैं, हम लोग भी उसके साथ गाय माल चराते, भैंस चराते, बकरी चराते, जो भी होता है पंजाब दिल्ली खटते, और क्या होता। इसी आशा से हम लोग बैठे हुए हैं ना यहाँ पे। सब कुछ की फैमिली का बैकग्राउंड, एक मिडिल फैमिली का बैकग्राउंड, हम हम ही लोग भविष्य हैं, हम लोग फैमिली का बैकग्राउंड बदल सकते हैं।
अच्छा कर सके।
सही बात है। जब किसी भी एक घर में किसी भी एक लड़के की नौकरी लगती है ना, तो उस उस बच्चे और उस पूरे परिवार का तस्वीर बदल जाता है, पूरा घर बदल जाता है। और इसीलिए तो ये बच्चे इतने तंग घरों में रहकर चार-चार, पाँच-पाँच सालों से तैयारी कर रहे हैं। कई बार जब इनको बुखार होता है, इनके जेब में पैसा भी नहीं होता है, इनके एक दूसरे दोस्त इनको मदद करते हैं और उस सहारे ये लोग रहते हैं। यहाँ पे कोई आपका माई बाप नहीं है, यही दोस्त आपके माई बाप
कुछ
बस हम लोग एक
हैं।
नहीं, यही सब साथी।
दूसरे का हम एक दूसरे का सपोर्ट करते हैं। उनको कोई दिक्कत हुआ तबीयत खराब हुआ तो हम लोग देखते हैं हम हमको खराब हुआ तो ये लोग देखते हैं।
ठंडी में तो अभी कुछ राहत है, गर्मी आने के बाद हम लोग के शरीर पे टी शर्ट नहीं रहता है, शर्ट नहीं रहता है, इतना यहाँ पे गर्मी तपता है, पूरा तपता है।
तपता है।
एक तो टंकी का पानी सुबह सुबह ना चार बजे नहाना पड़ता है, काहे कि टंकी का पानी गर्म हो जाएगा, फिर हमको नहाने में नहीं बनता है। सब कुछ यहाँ प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है। समझिए विद्यार्थी कहीं का नहीं, सब जगह लूटा जा रहा है विद्यार्थी को, कहीं का नहीं छोड़ा जा रहा है विद्यार्थी को,
और पता है, मैं प्रयागराज में जब बच्चों से बात कर रही थी तो बता रहे थे कि कॉपी भी अब इतनी महंगी होती जा रही है कि रफ करने में भी दिक्कत है।
बहुत ज़्यादा।
तो चीज़ें वो
क्या बात,
कॉपी भी महँगा है।
अपनी अपनी रफ्तार से बढ़ रही हैं, लेकिन आप लोगों की ज़िंदगी थमी हुई है पाँच सालों से।
बिल्कुल जी रहे हैं जिस जिस तरह से जीना है जी रहे हैं।
अच्छा, घर घर से फ़ोन आ रहा है तो लोग पूछ रहे हैं कि नहीं तुम जा रहे हो प्रोटेस्ट में कि नहीं?
पूछते हैं लेकिन डर से भी बोलते हैं कि नहीं जाते हैं, क्या बोले कि अगर मतलब मना करेंगे कि नहीं जाओ, अगर जो नहीं जाएँगे तो फिर आगे कौन बढ़ेगा? सब लोग यही सोचेंगे, पेरेंट्स किसी का नहीं सोचेंगे कि प्रोटेस्ट करो, लेकिन हम लोग बस झूठ बोल के जाना पड़ता है।
हम्म। झूठ बोल के जा रहे हैं।
क्यों नहीं कहेंगे कदम हम लोग को उठाना पड़ेगा।
और अगर लाठी वाठी पड़ जाए तो घर पे तो बता भी नहीं पाएंगे कि पुलिस वाले अच्छे से कूटे हैं, दर्द हो रहा है।
कैसे बताएंगे बताइए। एक तो हमको दर्द हुआ, फिर मम्मी पापा को बताइए कितना समझेगी।
हम्म। तो आप लोग प्रोटेस्ट में से क्यों आप मुस्कुरा रहे हैं? लग रहा है आपको पड़ा है एक आध ठो लाठी।
मुस्कुराने मुस्कुराने का बात नहीं है, हम तो सोच रहे हैं सरकार को समझना चाहिए, ठीक है?
हम्म। अच्छा, जब ये प्रोटेस्ट वगैरह होता है तो आप लोग पीछे रहते हैं कि कहीं से एक आध लाठी ना मिल जाए?
या हम लोग
डर तो रहता है।
डर बहुत रहता है। जिस तरह से बेरहमी से मार हो रहा है, आप देखते होंगे, इसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते।
मार रहे हैं। पता है कल कल जो बच्चे को मारते हुए जिन लोगों ने भी देखा ना, वो सब इस इसी बात से सहम रहे थे कि मतलब ये जो डंडे चला रहे हैं, क्या वो ये नहीं सोच रहे कि इनकी मांग क्या इतनी गलत है कि इनको इस तरीके से मारा या पीटा जा रहा है। मतलब ऐसा नहीं लग रहा था कि अ, उस बच्चे को ये समझाने की कोशिश हो रही है कि लौट जाओ। वो ऐसा मार रहे थे कि जैसे इन बच्चों के दिल में दहशत बना देना है कि अपनी मांग को लेकर सड़कों पर मत उतरो, अगर तुम उतरते हो तो सिर्फ तुम्हारी हड्डी नहीं तुम्हारा हौसला भी तोड़ दिया जाएगा। इसीलिए आज जो है पूरा एक छावनी बना दिया गया, आप लोग अपने रूम से बाहर ना निकले इसलिए पुलिस जो है वो लगातार गश्त कर रही है। तो मतलब कहीं ना कहीं लग रहा है कि प्रशासन पूरा दबाव बना के मुद्दा बंद करना चाह रही है।
बिल्कुल यही यही मोटिव है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, पूरा फ्लैग मार्च चल रहा है। मुसलमपुर हाट में देखिए ना कितना प्रशासन लोग आए हुए हैं, पूरा फ्लैग मार्च यहाँ से वहाँ कर। कोई भी अपना आदमी मोबाइल भी निकालता है लड़का सब बोलता है तुम्हारा मोबाइल थाना में चल जाएगा, तुमको अभी यहाँ से उठा के भेज देंगे थाना।
हम्म।
बताइए हम लोग को कितना डरा रहा है।
तो इस तरीके से दबाव बनता रहेगा तो कैसे आप लोग अपनी मांगों को फिर आगे बढ़ाएंगे?
क्या करेंगे लास्ट में जो स्टूडेंट लोग लास्ट में क्या करता है, यही सब यही सब ना, कुछ नहीं मतलब स्टूडेंट का कुछ दिखाई नहीं देता है, उधर घर इधर ये समस्या, लास्ट में क्या करे, कुछ नहीं कर पाता, या तो फिर कोई गलत कदम उठा लेता है।
तो जब अखबारों में ये बताया जाए कि एक बच्चे ने अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली, तो आप उसके पीछे का इतिहास समझने की कोशिश करिएगा तो आपको समझ में आएगा कि वो ऐसे ही नहीं इस तरीके का कदम उठाता है। वो जब अपने घर में फ़ोन करता है तो उसकी माँ ये बताती है कि तुम्हारी एक बहन है, उसकी शादी करनी है, जल्दी से बेटा नौकरी कर लो। इस तरीके की एक एक प्रेशर घर से भी पड़ता है, एक एक तरीके का दबाव इनके ऊपर घर से पड़ता है और यहाँ पर तो इनको नौकरी ऐसे भी मिल ही नहीं रही। तो पाँच पाँच छः छः सालों से इंतजार करने के बाद जब नौकरी मिलती भी है तो उसकी संख्या इतनी कम है कि यहाँ जहाँ हम खड़े हैं, जिस पटना के जिस जगह मैं खड़ी हूँ, वहाँ पर ही इतने बच्चे हैं ना कि दस गुना बच्चे हैं जितनी वैकेंसी आई उससे ज़्यादा। तो इनको तो बहुत अच्छे से पता है कि नौकरी इतना आसान नहीं रह गया अब मिल पाना। हम यही जानने और समझने के लिए इनके पास आए हैं। मेरे पास कोई मलहम नहीं है जो मैं इनको देकर कहूँ कि आपके जो घाव हैं उसको हम भर देंगे, लेकिन हमारा ये काम है कि हम आपकी आवाज़ को उठाते रहें तो उठा रहे हैं। लेकिन आपको जिस तरीके से मारा जा रहा है वो बिल्कुल गलत है, ये आप लोगों को भी लगता है।
बिल्कुल बिल्कुल गलत। हम सभी चैनल माध्यम से यही कहना चाहेंगे, हम लोग का जो जवाब मतलब कि आवाज़ है, वो लोग शायद हमको लगता है कि वहाँ तक पहुँच रहा है या नहीं पहुँच रहा है, ये तो नेशनल मीडिया आज तक नहीं आया।
हम्म। हम्म।
जो हमारे यूट्यूबर या जो भी है, यही सब हम लोग का सपोर्ट कर रहे हैं। हम तो यही
अगर मान लीजिए आपको प्रधानमंत्री सुन रहे हो तो आप क्या रिक्वेस्ट करेंगे? बोल दीजिए।
प्रधानमंत्री क्या सुने,
प्रधानमंत्री या कोई भी मंत्री हो, मतलब कोई भी जो भी सुन रहे हैं, तो हम तो यही चाह रहे हैं कि हम लोग का जो इतना ज़्यादा मुसीबत है वो उसको समझिए, क्योंकि वो लोग को भी पता नहीं लगता, बस वो लोग सुन लेते हैं, बस छोड़ देते हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन कभी आज तक सुने कि नेता लोग का बाल बच्चा इतना स्ट्रगल करके पढ़े, अगर जो वो लोग का स्ट्रगल करके पढ़ता तो पता होता कि क्या होता
हम्म।
नेता का बच्चा कहीं कुछ नहीं, नेता का बच्चा यह जाता है बॉर्डर पे कौन मरेगा, किसान का बच्चा,
है।
हम्म।
मिडिल फैमिली का बच्चा, यहाँ लाठी खा रहा है मिडिल फैमिली का बच्चा, गरीब का बच्चा। नेता का तो बच्चा एकदम एसी में लगल है, एक करोड़ का कार है, उससे घूम रहा है। या हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी या जो चाय बेचते तो उनको ज़रूर ये हम लोग का दर्द पीड़ा समझते। कुछ नहीं ऐसा है कि वो चाय बेचते थे, ये सब झूठा है।
हम्म।
और रेलवे जहाँ तक की है कि रेलवे निजीकरण किया जा रहा है, इसलिए कहीं हमको लगता है कि वैकेंसी कम आ रही है, सब अडानी अंबानी के हाथों बिका जा रहा है।
हम्म।
काहे कि वहाँ नेता के जो नेता नेता के पीछे रहेगा, उसका जो आगे पीछे करेगा, उसका बच्चा कहीं उसमें एम्प्लॉयड होगा। हम लोग ऐसे बेरोजगार मिडिल फैमिली का बच्चा, यही ना हम लोग का उतना बड़ा नहीं है ना कि प्रधानमंत्री नेता से कोई संपर्क है।
हम्म।
हम लोग को तो बस पढ़ा एक जरिया था तो उसमें भी देख लिए
आप बताइए, अगर आपको वो नेता सुन रहे हैं जिन जिनको आप सुनाना चाहते हैं, जिनके लिए आप सड़कों पे उतरे हैं, अगर वो ये बात उन तक पहुंच रही है तो क्या कहना चाहेंगे?
हम तो बोलना चाहे कि जब ज़मीन पर रहो ज़मीन पर से आसमान पर चल जाए तो ज़मीन वालों को भूलना नहीं चाहिए, ठीक है?
हम्म।
उसके बाद देखना चाहिए कि निचला स्तर में क्या प्रॉब्लम है उसको समझना चाहिए।
हम्म।
सरकार को तो खुद समझना चाहिए कि क्या प्रॉब्लम है लेकिन स सरकार तो समझ नहीं रही है।
हम्म।
एकदम बर्बाद कर बर्बाद करने पर तुल गई है।
हम्म।
सरकार
बर्बाद हो ही गया।
आपका तो आखिरी ही है अब, इसके बाद तो आप तब भी मुस्कुरा रहे हैं।
हाँ, इसके बाद अब क्या कहें? मेरा आखिरी है।
कभी तो कमरे में बैठ के रोते होंगे जब इस बात की चिंता होती होगी कि पाँच साल से जिसकी तैयारी कर रहे थे।
दिखा ही सकते हैं किसको, कमरा में रोएंगे तो अकेला रो लेते हैं, आंसू पोंछ लेते हैं, दिखा किसको सकते हैं, बयां किसको कर सकते
तो अभी तो मुस्कुरा रहे हैं कैमरे पे, इतना जैसे लग रहा है।
वो मुस्कुराहट ऊपर से ही है।
ये कहते हैं ना, हंस हंसते हुए चेहरे के दिल में ज्यादा घाव होता है।
वो मुस्कुराहट ऊपर से है, अंदर से जो ज़ख्म है, जो खंजर सरकार ने घोंपा है, हम लोग हम और आप दोनों को मिलकर सरकार को ही समझिए कि बदलना पड़ेगा। जब जब-जब बीजेपी का सरकार आया है जब-जब बीजेपी का सरकार आया है, स्टूडेंट के लिए खंजर घोंपने का काम आया है।
बदलना नहीं है, सरकार को सुनाना।
वैकेंसी ही बंद कर देती है सरकार, बताइए क्या होगा? एक उम्मीद से बच्चा पढ़ता है, उसका गार्जियन पढ़ाता है, अपने खुद खुद भूखे रह के उम, बच्चा को पढ़ाता है। बताइए कि बच्चा आगे चलकर जॉब करेगा तो मेरा आर्थिक स्थिति सुधरेगा, लेकिन क्या करेंगे? सरकार तो खुद जब-जब बीजेपी की सरकार आया सबको बर्बाद कर दिया।
देखिए एक, हाँ बोले।
पहले अग्निवीर हुआ, जो गांव देहात का बच्चा था वो दौड़ के अपना देश सेवा करते थे, वो वो भी खत्म हो गया, निजीकरण जहाँ तक रहा।
हम्म।
अगर हमारे प्रधानमंत्री ये चाहते हैं कि हमारे पास रुपया, कभी बोलते हैं कि पकौड़ा बेचो, हमारे पास रुपया नहीं है, वो अगर चाहते हैं इस तरह के हमारे पास रुपया नहीं है, आखिर आप तो यहीं बच्चा को गरीब परिवार को ही तंग करें, मिडिल क्लास, आप अपना फैमिली को भेजिए, आप अपना मतलब कि सब या कौन विजय माल्या भाग गया विदेश, उसको काइन पकड़ के लाते हैं, उतना उतना भाग गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
या एक रुपया आप कर्ज माफ नहीं, स्टूडेंट जो लोन देता है क्रेडिट कार्ड से जो चार लाख रुपया लोन देता है, वो भी बच्चा प्राइवेट सेक्टर में भी, भी काम करता है तो उसको देना पड़ता है।
हम्म। हम्म।
क्या आपने सोचे कभी गरीबों का, गरीबों के बारे में क्या होगा हमारे देश?
कि गरीबों का नहीं माफ। पता है ये बच्चे अब रोडों तक शायद ना पहुंच पाएं, लेकिन हम पत्रकारों की तो ये जिम्मेदारी है कि हम इन तक ज़रूर पहुंच पाएं। ये अगर रोडों तक नहीं पहुंचेंगे तो हम इनके लॉस तक पहुंच सकते हैं, हम इनके कमरों तक आ सकते हैं, इनकी बातों को सुन सकते हैं, और तभी हम कह पाएंगे कि जब पत्रकार तो जब पत्रकार की ज़रूरत थी इन बच्चों को तो हम उनके बीच में थे। और एक बात और कहना है कि जो लोग ये कह रहे थे कि हम, हमारा आवाज़ जो है वो सबसे मजबूत है और हम सबसे पहले ज़रूरतमंदों तक पहुंचते हैं, जो समाज के आखिरी पायदान में लोग खड़े हैं उनकी आवाज़ हम सुनने सबसे पहले पहुंचते हैं, तो आपको पहुंचने की ज़रूरत है। और सुनिए इन बच्चों की बात, ये बच्चे कुछ और नहीं कहना चाह रहे, ये बच्चे को अपनी बात कहने के लिए माध्यम चाहिए। और सूचना की क्रांति में जब सबके पास मोबाइल फ़ोन है, हर गली में पत्रकार है, तब भी अगर इन, इनकी आवाज़ वहाँ तक नहीं पहुँच पाए तो हम पत्रकारों पर भी एक सवाल खड़ा हो सकता है कि हमने आखिर इतने साल में समाज में शायद वो नींव ही नहीं बना पाई कि इनकी आवाज़ को हम मजबूत कर पाए। तो मैं रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर ये वीडियो आप तक पहुंच रहा है और आप स्वतंत्र पत्रकार हैं, आप पर कोई दबाव नहीं है और आप किसी के कठपुतली नहीं है, तो आइए इन बच्चों का साथ दीजिए, इन बच्चों के लिए आवाज़ बनिए। कल हो सकता है कि इनमें से कई बच्चे ऐसे हों जिनके पास नौकरियां हों और ये अपने समाज में उस तरीके का रोल निभा पाएँ, अपने परिवार में जिस सपनों को लेकर निकले थे एक झोला हाथ में लेकर कि कुछ साल में नौकरी लेकर आ पाएँ। इनमें से एक बच्चे का भी अगर सपना पूरा होता है ना, तो समझिए कि आपने पत्रकारिता की और आपने वो किया जिसके लिए आपने माइक थामा था। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि आप आइए पटना, ये बच्चे नहीं निकल पाएंगे लेकिन हम इन तक जरूर पहुंच पाएंगे।
मनीष कश्यप, मनीष कश्यप भैया जी आज तक आए, मतलब इससे पहले वो चिल्लाते थे कि किए वो किए, गरीब का मदद कर रहे हैं, ये किए वो किए, आज तक वो स्टूडेंट के बारे में वो आए, आज तक लाइव भी नहीं आए, इसके बारे में चर्चा तक नहीं किए।
हम्म,
बताइए वो बिहार का सीएम कैसे, मतलब कि वो अपने आप को दिखा रहे हैं कि हम बिहार का सीएम बन जाएंगे।
हम्म,
बोलने से होता है किसी ना किसी
बहुत भयंकर है वो, बहुत फालतू का बकवास करते हैं, फालतू का जो वीडियो बना वाला।
हम्म। कल तक तो आप लोग भी पीछे पीछे बोल रहे थे ना।
हम लोग पीछे कभी नहीं हुए हैं। जब फालतू का उसका मोबाइल में रील्स देखता है मनीष कश्यप पत्रकार, फालतू का बकवास करता है, उसका एक भी जो फैक्ट चीज है उस पर आवाज कभी नहीं उठाया।
हम्म। तो अभी बुला लीजिए, मान लीजिए अगर वो सुन रहा हो तो बोल दीजिए, वो बोलते हैं ना कि हम आपके साथ हैं, बुला लीजिए।
हम मनी हाँ मनी मनीष भैया से यही चाहेंगे कि आइए और आ, स्टूडेंट का आवाज़ को आप बुलंद कीजिए।
आज आपकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है।
बिल्कुल ज़रूरत है, उनका अभी बिल्कुल ज़रूरत है, क्योंकि वो बोलते हैं कि हम बिहार को सुधारना चाहते हैं, बिहार का तरक्की देखना चाहते हैं, तो हम ही लोग तो बिहार का भविष्य हैं, तो हम लोग को सपोर्ट करिए।
हाँ आज की बिल्कुल ज़रूरत है। रोड
ये 5000 वैकेंसी पूरा केंद्र सरकार में है, इस पर कुछ भी नहीं बोला है।
एक बार भी मनीष मनीष कश्यप जी बोले कि कि, कि स्टूडेंट के साथ ऐसा अन्याय हो रहा है वैसा हो रहा है या कुछ लाठी खा रहे हैं एक बार भी बोले।
लाठी खा रहे हैं, हाथ टूट रहा है।
क्या बताइए उसमें राजनीतिक वो भी राजनीति के तहत ही हैं या आज तक कोई भी बात होता था वहाँ पहुँचते थे। कुछ भी होता था वो अपना आवाज़ मतलब कि देते थे उन
बिहार से बाहर जाके वहाँ का समस्या बताते थे, लेकिन बिहार में पटना अपना राजधानी में समस्या हो रहा है, वो वो समस्या नहीं समझ रहे हैं।
अपना खुद घर में समस्या दिखाई नहीं दे रहा है, अब बाहर में जाकर समस्या पर समस्या का पूरा।
देखिए, राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा, जो ज़रूरतमंद है वो राजा बनेगा, ये कहने से नहीं होता है। आज ये अपने हक के लिए लड़ रहे हैं, लाठियाँ खा रहे हैं, बहुत सारे बच्चों की हड्डी टूटी है। मैं कल उनसे मिल कर आई थी, मैं कल उनको देख कर आई थी। और जो बच्चे जिनकी हड्डियाँ टूट गई हैं ना, टूट जाने के बाद भी वो कह रहे हैं कि अगर हमें बुलाया जाएगा तो हम फिर से आंदोलन में जाएंगे। ये होता है हौसला। और आज ये बच्चे आपका इंतज़ार कर रहे हैं। वो तमाम पत्रकार जो जनता की आवाज़ है उनको यहाँ पहुँचना चाहिए, क्योंकि अगर आज वो नहीं पहुँच पाए और आज अगर वो ये नहीं पहुँच पाएंगे यहाँ पर और इनकी आवाज़ दब गई, समझिए प्रशासन पूरी कोशिश कर रहा है आवाज़ दबाने की,
बोल बोला जाता है कि
दब ही गया कल से जितना दब ही गया कल लाठी चार्ज इतना हुआ।
दब गया तो एफआईआर और इन सब चीज़ों का डर है, इस वजह से बच्चों को मारा।
बिल्कुल डर है और कहीं न कहीं बिहार का जो अभी सबसे देखा जा रहा है तो कि मनीष कश्यप पत्रकारिता में सबसे आगे अभी बिहार में वही आ रहे हैं सामने, लेकिन वो अभी तक एक शब्द नहीं बोले हैं। उनका तो फर्ज होता है ना कि हाँ भाई कि क्या गलत है क्या ठीक है, हम लोग गलत ही कर रहे थे, लेकिन आगे आवाज़ उठाना चाहिए कि नहीं कि हाँ तुम लोग गलत क्यों कर रहे हो, सही कर रहे हो, बोलना तो चाहिए, लेकिन एक शब्द भी नहीं बोले।
बिहार के सबसे बड़े।
तो कैसे हम माने कि आप हमारे बिहार को सुधारना चाह रहे हैं, कैसे हम मान लें? तो सिर्फ बोलने से नहीं होता है।
कल जब कल जब ये बच्चे मार खा रहे थे तो सबसे पहले एक ही नाम आप लोग बुला रहे थे कि शायद वो अगर आएंगे तो शायद प्रशासन जो है वो
उम्मीद था उन उनसे उम्मीद था कि वो आएंगे, लेकिन देख रहे हैं कि हम लोग लाठी खाते खाते जा रहे हैं, लेकिन।
आज चार दिन से कम से कम फिजिकल प्रोटेस्ट हो रहा है। कभी आज तक बोले एक सप्ताह से मतलब ट्विटर कंपन हुआ तीन दिन चार दिन से फिजिकल प्रोटेस्ट हुआ। सब लोग याद नहीं कि कल ही हम लोग मांग कर रहे थे फर्स्ट दिन से बोल रहे थे एक बार भी मनीष भैया नहीं आए। क्यों नहीं आए? राजनीतिक उनके पीछे है। राजनीति कहीं वो राजनीति का शिकार हो गए। सिर्फ़ वो सरकार वही ना बोले।
छोड़िए। मैं मैं उन तमाम लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर ये वीडियो आप तक पहुँच रहा है तो आप प्लीज़ इन बच्चों की आवाज़ बनिए, क्योंकि आज इन्हें सबसे ज़्यादा ज़रूरत है स्वतंत्र पत्रकारों की, क्योंकि आज इनको सबसे ज़्यादा ज़रूरत है हम लोगों की जो इनकी आवाज़ आगे तक पहुंचा पाएँ। जो शायद ये नहीं बोल पा रहे हैं वो सुनने के लिए हम यहाँ तक पहुंच पाएँ, क्योंकि जो बड़े मीडिया घराने हैं वो तो आ नहीं रहे, जो छोटे मोटे हम जैसे लोग हैं वो इन तक पहुँच रहे हैं, तो इनकी बात सुनना हमारी नैतिक जिम्मेदारी है। नमस्ते, मैं पल्लवी हूँ, आप भारत एक नई सोच देख रहे हैं।